पंजाबी डेरा ब्यास दे पैरुकारां दे लई खुश खबरी है दाज़े ये कि डेरा ब्यास दे मुखी संत गुरिंदर सिंग टिलो चसंग समागम करन जारेने जिसनों लेके एक नोटिफिकेशन वी जारी किता गया है समागम दे विच की कुछ होएगा समागम कदो किमयते किते किता जाएगा इस रूँ लेके एक नोटिफिकेशन जारी किता गया दाज़े की करोना काल दे विच लोका दे इकठ ते पाबंदी लगाई गय सी इसलेई देरे दे सारे प्रोग्रामा नू रद कर दता गयासी पर होण एक नवी जानकारी निकल के सामड़े आ रही है कि पैंती महीने बाद देरे दे विच्चों मुड़तो समागम हो जारे ने देरा ब्यास दे शर्दालूआ दिलेई एक खुशखबरी है चार ग्यारा ते अठारा दिसंबर नू ससंख होएगा ते ससंख खुद देरा ब्यास मुखी गुरिंदर सिंग तिलो खुना दे वलो कीते जानगे दासे ये कि संथ गुरिंदर सिंग तिलो खुद ससंख करनगे पहले दूसरे यते तीसरे रविवार सवेरे दस वजे ससंख दी शुरुआत किती जाएगी पैंती महीनिया बाद इस समागम खोन जारी है जिते डेरा रादा स्वामी ससंख ब्यास ने डेरा ब्यास दे विच ससंख समागमा दी कोशना कर दती है इस बारे दे विच एक लेटर वी जारी होया इस लेटर दे विच होन वाले सारे समागमा दा वेरवा दित्ता गया वैसे ता समागम दो दसंबर तो शुरू हो जानगे पर मुख समागम जिस दा इंतजार सारे शर्दालुआ नू सी ओ है रवीवार नू संत गुरिंदर सिंग टिलो होना दा ससंग ता ओ पहले दूसरे अते तीसरे रवीवार यानी 4 दिसंबर 11 दिसंबर अते 18 दिसंबर नू सवेरे 10 वजे शुरू हो जाएगा समागमा दी लेस्ट आन दे नाल शर्दालुआ दे विच खूशी दी लहर पाई जा रही है क्योंकि लंबे समे तो इंतजार कीता जा रही है सी करोना काल दे विच ससंग बंद कर दे गई सन समागम बंद कर दे गई सन ते उस्तो बाद खूण पाबंदियां हटाईया गई याने डेरा ब्यास दे मुखी संत गुरेंदर सिंग टिलो हुना दे वलो ससंग कीता जाएगा इस दी उडीक सारे शर्डालुआ नो सी ते आज एक लिस्ट वी जारी कीती गई है हलाकि इस लिस्ट दे विच सारे वेरवे दिते गईने कि किस तरीके दिनाल पुरे समागम होनगे दोर दिसंबर 9 दिसंबर अते 16 दिसंबर दिन शुकरवार नू चार तो 5 बजे शब्द किर्थन कीता जाएगा उस तो बाद शनी वार 3 दिसंबर नू दर्शन कीते जानगे ते परशाद समागम होएगा शनी वार 3 दिसंबर 10 दिसंबर 13 दिसंबर नू ससंग कीता जाएगा ते उस तो इलावा सब्तो जादा इंतजार जो शर्दालूआ नू सी ओ एतवार दे ससंग 10 जेड़े खुद संत गुरिंदर सिंग तिलो हुना दे वल्लो कीता जाएगा यानी 4 दिसंबर 11 दिसंबर 13 दिसंबर नू सवेरे 10 वजे समागम खोन गे इस खबर नू लेके डेरा ब्यास दे शर्दालूआ दे विच खुशी दी लहर पाई जारी है क्योंकि उना नू लंबे समे तो इंतजार सी हलाकि 55 महीनिया बाद इना समागमा नू मुड़ तो शुरू कीता गया है करोना दे दोरान इना समागमा नू बंद कर दता गया सी पर्खुन मुड़ तो शुरुआत होई है इना पूरे समागमा नू लेके जेकर कोई भी तबदीली खुन दी है या कोई अपडेट ओन दी है ता साड़े वल्लो इस दी जानकारी तो हाडे नाल सांची कर देती जाएगी पर पेरुकारा दे विच इस वक्त खुशी दी लहर पाई जा रही है क्योंकि मुड़ तो ससंग समागमा दी शुरुआत को जा रही है ते पहला ससंग समागम चार दिसंबर दिन एत्वर महीने दा पहला एत्वर उस दिन कीता जाएगा दूसरा ससंग समागम ग्यारा तरीक नू कीता जाएगा ते फिर इसे तरीक नाल 18 तरीक नू तीसरा समागम होएगा हाला कि जेकर इस बारे दे विच वक्त कोई गोर जानकारी आँ तो वी जानकारी तो हाडे नल सांची कर दती जाएगी